Hello and I welcome you all. मेरा नाम है Ayush Tiwari. जब यार हम अपने प्यारे देश भारत की बड़ी बड़ी सिटीज़ के बारे में सोचते हैं तो दो नाम जो हमारे माइंड में सबसे पहले आता है वो है मुंबई और दिल्ली। दिल्ली और मुंबई के बीच का जो डिस्टेंस है वो करीब डेढ़ हज़ार किलोमीटर का है। अगर इस डेढ़ हज़ार किलोमीटर को मैं आपसे पैदल चल के कवर करने को कहूँ तो आपको लग जाएंगे लगभग चौदह से पंद्रह दिन। दूसरी तरफ अगर इसी डेढ़ हज़ार किलोमीटर के डिस्टेंस को कवर करने के लिए मैं आपको कोई कार या फिर बाइक दे देता हूँ तो सिर्फ एक से दो दिन में आप ये डिस्टेंस कवर कर लोगे। इन दोनों प्रोसेस में बस डिफरेंस इतना आएगा कि जब आप पैदल चल के कवर करोगे तो रास्ते में पड़ने वाली हर छोटी से छोटी चीज़ की आपको इन्फॉर्मेशन होगी। कब कहाँ कौन सा शहर आया, कब कहाँ कैसा किस तरह का जंगल था, ये सारी चीज़ें आपको बहुत अच्छे से पता होंगी। और दूसरी तरफ जब आपके पास कार या फिर बाइक होगी तो आपकी स्पीड ज़्यादा होगी, जिससे कि छोटी-छोटी चीज़ों पे आपका ध्यान नहीं जाएगा, सिर्फ मेन मेन पॉइंट्स पे आप फोकस कर पाओगे। हो सकता है अभी आपको थोड़ा बहुत गुस्सा आ रहा हो, भैया आप ये कैसी बातें कर रहे हो। मैंने इस वीडियो को इसलिए क्लिक किया था क्योंकि मुझे ये जानना था कि one shot lectures JEE mains और एडवांस के लिए सफिशियंट हैं या नहीं। लेकिन वीडियो में आप मुझे दिल्ली और मुंबई के बीच का डिस्टेंस बता रहे हो, इसे कवर करने में कितना टाइम लगता है, ये सारी चीज़ें बता रहे हो। Don't worry यार, मैंने ये एग्जाम्पल इसलिए लिया क्योंकि जो लॉन्ग लेक्चर और वन शॉट लेक्चर्स होते हैं वो इनसे काफ़ी ज़्यादा सिमिलर हैं। जेईई सिलेबस के बहुत ही छोटे-छोटे चैप्टर्स की मैं बात नहीं कर रहा, लेकिन अगर आप कोई भी ठीक-ठाक चैप्टर उठा लो, जैसे फिजिक्स का रे ऑप्टिक्स हो गया, केमिस्ट्री का कोऑर्डिनेशन कंपाउंड हो गया, मैथमेटिक्स का कॉम्प्लेक्स नंबर हो गया, सर्कल हो गया, इन सब चैप्टर्स को अगर आप लॉन्ग लेक्चर से कवर करने जाओगे तो आपको चौदह से पंद्रह दिन आराम से लग जाएंगे। Depending upon different different offline coachings in chapter की क्लासेस दस से पंद्रह दिन चलती हैं और कुछ चैप्टर्स तो कुछ ज़्यादा ही बड़े होते हैं, जैसे फिजिक्स का रोटेशनल मोशन, केमिस्ट्री का केमिकल बॉन्डिंग, मैथमेटिक्स का इंटीग्रेशन। इन चैप्टर्स की क्लासेस तो ऑफलाइन कोचिंग में महीनों तक चलती है। ये तो यार बात हुई ऑफलाइन क्लासेस की लॉन्ग लेक्चर्स की। अगर हम वन शॉट लेक्चर्स की बात करें तो कोई सभी चैप्टर हो, छोटे से छोटा बड़े से बड़ा, यूट्यूब पे आपको सभी चैप्टर्स के चार से आठ घंटे के बीच के वन शॉट वीडियोस मिल जाएंगे। बिलीव मी यार, चाहे आप ऑफलाइन क्लासेस के लॉन्ग लेक्चर्स फॉलो कर लो या फिर यूट्यूब के वन शॉट लेक्चर्स फॉलो कर लो, इन दोनों प्रोसेस से आप अपना चैप्टर पूरी तरह से कवर कर सकते हो। बस डिफरेंस वही होगा जो दिल्ली और मुंबई का डिस्टेंस पैदल चल के और कार या फिर बाइक से चल के कवर करने में था।
जब आप लॉन्ग लेक्चर्स फॉलो करोगे तो उस चैप्टर में जेई के सिलेबस में छोटी से छोटी चीज़ जितनी भी होंगी वो सारी चीज़ें अच्छे से एक्सप्लेन करी जाएंगी। दूसरी तरफ वन शॉट लेक्चर्स में ये होगा कि जो एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं उन पे ज़्यादा ध्यान दिया जाएगा। यहाँ पे यार एक चीज़ याद रखना कि आईआईटी जेई का जो एग्ज़ाम होता है वो नीट या फिर बोर्ड एग्ज़ाम की तरह नहीं होता। जेई में चैप्टर की बहुत अच्छी अंडरस्टैंडिंग की रिक्वायरमेंट होती है। अगर आप सिर्फ एनसीईआरटी पढ़ के चले जाते हो तो बहुत अच्छे चांसेस हैं कि नीट और बोर्ड में आप अच्छा परफॉर्म करके आ जाओ, लेकिन सिर्फ एनसीईआरटी पढ़ने से जेई के क्वेश्चन आप हिला तक नहीं पाओगे। जैसा कि आपको पता है जेई में दो एग्जाम्स होते हैं, जेई मेंस और jee advanced. अगर किसी चैप्टर के लिए आप one shot lectures फॉलो करते हो और साथ में 40-50 क्वेश्चन की प्रैक्टिस कर लेते हो, उसके बाद पीवाईक्यूज देख लेते हो, तो बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि जेई मेंस के क्वेश्चन आप कर ले जाओ। ऐसा इसलिए क्योंकि जेई मेंस का पेपर इसी तरह डिज़ाइन ही किया जाता है। चैप्टर्स के कुछ स्पेसिफिक टॉपिक्स फेवरेट होते हैं, वहीं से हर साल क्वेश्चन आते रहते हैं। एग्जामिनर मैक्सिमम सिलेबस को कवर करने के चक्कर में रहता है, इसीलिए क्वेश्चन टफ नहीं होते, कुछ स्पेसिफिक टॉपिक से ही बार-बार पूछे जाते हैं। तो one shot lecture देखने से जेई मेंस में तो आपको अच्छा खासा फायदा हो जाएगा अगर आपने साथ ही साथ क्वेश्चन की प्रैक्टिस कर ली और पीवाईक्यूज भी सॉल्व कर लिए तो। लेकिन यार अगर आप ऐसे सपने देख रहे हो कि one shot lecture फॉलो कर लेने से और कुछ क्वेश्चन बना लेने से आप jee advanced में भी अच्छा करके आ जाओगे, तो ये याद रखना कि ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला। jee advanced का सीन टोटली ही डिफरेंट है। हर साल डिफरेंट डिफरेंट आईआईटीज इसका पेपर बनाती हैं, पेपर बहुत ही ज़्यादा टफ होता है। और ये हमेशा याद रखना कि किसी स्पेसिफिक टॉपिक या चैप्टर से क्वेश्चन उठा के नहीं दे देते, कई सारे चैप्टर को मिक्स करके एक क्वेश्चन jee advanced में बनाया जाता है। अगर आप one shot lectures फॉलो करोगे तो आधी अधूरी नॉलेज रहेगी और बिलीव मी इस केस में jee advanced के क्वेश्चन सॉल्व करना तो दूर, आप हिला तक नहीं पाओगे। अगर मेरी बातों पे विश्वास नहीं हो रहा तो किसी चैप्टर के one shot lecture फॉलो करना, साथ ही साथ 30-40 क्वेश्चन भी प्रैक्टिस कर लेना और jee advanced के पीवाईक्यूज ट्राई करना, आप उसे सॉल्व करना तो दूर, समझ नहीं पाओगे, हिला नहीं पाओगे। देखो यार, मैं आपको ये बता दूं कि यहाँ पे मेरी बातों को आप गलत सेंस में मत लेना। मैं ये बिल्कुल नहीं कह रहा कि one shot lecture यूजलेस होते हैं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। इनफैक्ट अगर आप छोटे-छोटे चैप्टर्स जो हैं उनके जो one shot lectures 8 आवर्स के हैं उन्हें फॉलो कर लेते हो तो वो सफिशियंट है even up to JEE advance level. लेकिन दूसरी तरफ बड़े-बड़े चैप्टर्स जो ऑफलाइन कोचिंग में 20 दिन 25 दिन चलते हैं, उन्हें अगर आप ऐसा सोचते हो कि one shot lecture से कवर कर लोगे तो वैसा कुछ भी नहीं होने वाला। एग्जाम में आप जाके गलत करके आ जाओगे और पॉजिटिव मार्क्स की जगह निगेटिव लेके आ जाओगे। जब भी यार आपका one shot lecture फॉलो करने का मन करे तो स्टार्टिंग में जो मैंने एग्जांपल दिया था उसे याद करना एक बार। दिल्ली से मुंबई तक का रास्ता है, अगर आप पैदल चलोगे, लॉन्ग लेक्चर्स फॉलो करोगे तो 14 से 15 दिन लगेगा, लेकिन आपकी चैप्टर की बहुत अच्छी अंडरस्टैंडिंग हो जाएगी। रास्ते में पढ़ने वाली हर छोटी से छोटी चीज़ आपको याद रहेगी। दूसरी तरफ अगर आप कार या फिर बाइक लोगे तो सिर्फ एक से दो दिन में पहुंच जाओगे, लेकिन सिर्फ मेन मेन चीज़ें याद रहेंगी, छोटी छोटी चीज़ें नहीं याद रहेंगी। हो सकता है जेईई मेंस के क्वेश्चन बन जाएं, लेकिन jee advanced में बहुत ही ज़्यादा डिफिकल्टी फेस करनी पड़ेगी। I hope यार वीडियो को यहाँ तक देखने के बाद सारी चीज़ें आपको अच्छे से समझ आई होंगी। चलो फिर इस वीडियो में इतना ही रखते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो में किसी और टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।